नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन बैंक भर्ती के बारे में। दोस्तों ये काफ़ी अच्छी वैकेंसी आप लोग को देखने को मिल रही है। जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहें कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है बैंक के लिए। आप लोग अगर ऐसी जॉब खोज रहे हैं बैंक की तरफ से तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। एनी ग्रेजुएट डिग्री अप्लाई कर सकते हैं, वो चाहे किसी भी सब्जेक्ट से हो। यहाँ पे वैसे बताया गया है bachelor degree, master degree, C A या बी टेक्स वाले हो तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आपके पास किसी तरह की डिग्री है तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। Notification आ चुकी है, ऑल इंडिया लेवल जॉब है दोस्तों, मेल और फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात करें तो 20 साल से 40 साल के बीच में जो भी कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, इनका एज रिक्वायर्ड रखा गया है। सैलरी आप लोग की अड़तीस हज़ार पर मंथ तक यहाँ पे मिलने वाली है। डिटेल में हम बात करेंगे, Notification पे आपको लेकर चलेंगे, वहाँ पे सभी जानकारी आपको प्रॉपर देंगे ताकि आप जो है इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाओगे। दोस्तों आगे बढ़ेंगे उससे पहले मैं आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तमाम जानकारी दोस्तों डिटेल में। दोस्तों अब ये Notification देख सकते हैं, इंडियन बैंक की तरफ से ये दिया गया है और आपको पता होगा इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक दोनों मर्ज हो चुका है, तो दोनों की तरफ से ये रिक्रूटमेंट आई हुई है। ठीक है, सबसे पहले दोस्तों हम इसकी ऑनलाइन फॉर्म के बारे में बात करेंगे, डेट के बारे में यहाँ पे बात करेंगे क्या है और कब तक आप लोग इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और Fee Payment के लिए जो डेट दिया गया है वह 24 मई 2022 से ही अप्लाई हो रही है ये फॉर्म, और लास्ट डेट जो है 14 जून 2022 का रखा गया है। तो आप लोग जो है आवेदन कर सकते हो, अभी भी बहुत समय है, इसके लिए आप लोग जा सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं, बहुत ही अलग अलग यहाँ पे आपको पोस्ट देखने को मिलेगी जिसके लिए आप लोग आवेदन कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हैं जो सीनियर मैनेजर क्रेडिट के लिए है, मैनेजर क्रेडिट के लिए, सीनियर मैनेजर अकाउंटेंट के लिए, मैनेजर अकाउंट्स के लिए है, असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स के लिए, और भी रिस्क मैनेजर की यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद सेक्टर स्पेशलिस्ट का दिया गया है, बहुत सारे हैं, तो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो। जैसे देख सकते हैं चीफ मैनेजर जो इकोनॉमिस्ट की दी गई है, सेक्रेटरी की दी गई है, डीलर का दिया गया है, तो आप लोग इस हिसाब से आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे कैटेगराइज करके भी पोस्ट दिया गया है, तो इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा और चेक कर सकते हो आप लोग बहुत ही अच्छे से। यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल जो है वह साठ पोस्टों पे अलग अलग वैकेंसी है, तो ये यहाँ पे देखिएगा। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो तीन सौ बारह पोस्टों पे ये वैकेंसी है, तो जा सकते हैं अगर आवेदन करने का आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है। पे स्केल की बात करें, आपकी सैलरी की बात करूँ तो देखिए जो स्केल वन पे आप लोग का सैलरी होगा वह देख सकते हैं आप लोग का छत्तीस हज़ार पर मंथ तक होगा। वैसे सभी का जो है अलग अलग यहाँ पे होने वाला पोस्ट का, तो ये चीज़ यहाँ पे देखिएगा। स्केल फोर्थ तक आप लोग का यहाँ पे जो है नवासी हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये तक जो है सैलरी आप लोग की बनेगी, इस पर आप लोग ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं किस पोस्ट के लिए कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। देखिए सभी का एज भी अलग अलग है, हालांकि मैंने बताया था बीस से लेके जो भी कैंडिडेट का चालीस के बीच में एज है वो आवेदन कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि सभी का जो है जैसे देख सकते हैं जो यहाँ पे जो चीफ मैनेजर रिस्क मैनेजर है उसके लिए मिनिमम एज जो है सत्ताईस वर्ष है, मैक्सिमम चालीस वर्ष तक रखा गया है, तो वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी तरह आपको क्या करना है, इसे ढूंढना है। ढूंढने के लिए मैं लिंक दे दूंगा इस Notification का डिस्क्रिप्शन में, जहां से आप लोग चेक कर सकते हैं खुद से।
यहाँ पे देखिए अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन है, अलग अलग यहाँ पे एक्सपीरियंस भी वर्क एक्सपीरियंस मांगी गई है, किसी के लिए वर्क एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो असिस्टेंट मैनेजर अकाउंटेंट के लिए यहाँ पे किसी तरह की जो है यहाँ पे वह एक्सपीरियंस नहीं रखी गई है। बाकी कुछ ऐसे पोस्ट हैं जिसमें एक्सपीरियंस मांगी गई है, तो अपने हिसाब से आप लोग देख सकते हो। लेकिन आपके पास जो है डिग्री, ग्रेजुएशन डिग्री होना आवश्यक है, तो ही आप लोग आवेदन कर पाओगे। इसके लिए ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और साथ में जो है कुछ जिस पोस्ट के लिए आप लोग का एक्सपीरियंस मांगा गया है उसमें एक्सपीरियंस देना होगा, जिसमें नहीं है उसके लिए आप लोग जो है एक्सपीरियंस नहीं भी दोगे तो भी आप लोग आवेदन कर पाओगे, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। डेट के बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा हूँ। अब बात करते हैं फ़ीस के बारे में। जो भी कैंडिडेट SC ST या पीडब्ल्यूडी से होंगे तो वो कैंडिडेट जो है एक सौ पचहत्तर रुपया उनका Fee Payment यहाँ पे लगने वाला है। बाकी जितने भी अदर कैंडिडेट हैं उनको आठ सौ पचास रुपया यहाँ पे Fee Payment करना है। और ये भी पेमेंट, Fee Payment जो है आप लोग चौदह जून दो हज़ार बाईस ही तक जो है Fee Payment कर सकते हो, जिस दिन इसकी लास्ट डेट होगी। तो इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। और दोस्तों इसकी जो सिलेक्शन होगी वो रिटन एग्ज़ाम के ऊपर जो होगी, तो रिटन एग्ज़ाम का आप लोग सोच रहे होंगे कि सेंटर कहाँ पड़ेगा, तो देख सकते हैं सभी स्टेट का, सभी यूटी का, सभी एनसीआर का यहाँ पे जो आप लोग का सेंटर दिया गया है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जैसे अंडमान निकोबार का पोर्ट ब्लेयर होगा, असम में असम वाले कैंडिडेट का गुवाहाटी में होगा, बिहार वाले कैंडिडेट के लिए पटना और पूर्णिया में यहाँ पे होगा, चंडीगढ़ वालों के लिए यहाँ पे चंडीगढ़ जो है या मोहाली में उनका यहाँ पे एग्ज़ाम होगा, दिल्ली के लिए यहाँ पे दिल्ली या फरीदाबाद, गाज़ियाबाद, उसका ग्रेटर नोएडा, गुरुग्राम, इस जगह पे होगा। तो आप लोग यहाँ पे अपने हिसाब से देख सकते हो, आप जिस भी स्टेट से आते होगे तो वहाँ पे आप लोग का जो है सेंटर ज़रूर मिलेगा एग्ज़ाम का, ठीक है। तो ये सभी डिटेल रही, मैंने आपको बता दिया हूँ। सभी इंपॉर्टेंट लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस जो है वह नोटिफिकेशन, इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, इसे ज़रूर चेकआउट कीजिएगा खुद से और फिर अप्लाई कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।